दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, मैं बहुत ही बिग न्यूज़ लेकर हमेशा आपके लिए आता, आता रहता हूं। अगर हम बात करें आयुष्मान भारत स्कीम के तहत, तो एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ निकल कर आई है कि उसमें जो भर्ती होनी आयुष्मान मित्र के अलावा, उसमें अगर आप आयुष्मान भारत के लिए काम करेंगे, आयुष्मान भारत स्कीम जो चल रही है, दुनिया की सबसे बड़ी हेल्थ स्कीम है, भारत सरकार के द्वारा चालू की गई है, उसके लेकर आप काम करते हैं तो आपको 90,000 रुपए तक का वेतन मिल सकता है। वो क्या है प्रोफेशनल कोर्स, कैसे आप अप्लाई करेंगे, क्या उसका प्रोसीजर, क्या योग्यता है, सारा डिस्कस करेंगे, इस वीडियो में बने रहिए। और आयुष्मान भारत मित्र के लिए, आयुष्मान मित्र के लिए मैंने पहले भी एक दो वीडियो बनाए हैं, उसको लेकर क्या अपडेट है वो भी मैं आपको बताऊंगा, कब से उसकी स्टार्टिंग हो रही भर्ती की और कैसे आपको अप्लाई करेंगे। और एक नया भर्ती भी निकल कर निकल कर आया है आयुष्मान भारत में, वो क्या है जिसमें 90,000 रुपए तक की सैलरी आपको मिलेगी। तो बने रहिए इस वीडियो में, बिल्कुल आपको सारी एक एक जानकारी मिलेगी दोनों के अपडेट के बारे में, आयुष्मान मित्र के बारे में भी और आयुष्मान जो नई स्कीम आई है उसके बारे में, नई भर्ती आने वाली है। तो चलो हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले आपसे करूंगा गुजारिश कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, helpinhindi चैनल को, क्योंकि मैं लगातार आप यहाँ पर अपडेट देता रहता हूँ। अगर आप नौकरी करना चाह रहे हैं आयुष्मान भारत के साथ जुड़कर और 90,000 रुपए तक की अर्निंग करना चाह रहे हैं, बिल्कुल ज्वाइनिंग मिलेगी आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से, तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि लगातार मैं अपडेट लाता रहता हूँ इससे रिलेटेड। मैंने और भी बहुत सारे वीडियो बनाए, तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें। तो जो आज की भर्ती उसके बारे में आज हम आपको बताने वाले हैं, उसके लिए आना होगा आपको इस वेबसाइट पर। आप इसका लिंक मैं इस वेबसाइट के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से फॉलो करके आ सकते हैं। जैसे आप यहां पर आते हैं, आपको मिलेगा सरकारी योजना का टैब, आपको सरकारी योजना पर क्लिक कर देना है। और जैसे आप सरकारी योजना पर क्लिक करते हैं तो आपके लिए देखिए एक पोस्ट ओपन होकर आ जाती है, आयुष्मान मित्र भर्ती मित्र 2018, ये जुड़ने का प्रोसेस, इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो पूरा आर्टिकल खुलकर आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको मैं बताता हूं कि सारी चीजें पढ़ाकर, आयुष्मान मित्र भर्ती 2018, आयुष्मान मित्र भर्ती रजिस्ट्रेशन प्रोसेस। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि आज से आयुष्मान भारत योजना के तहत आयुष्मान मित्र की भर्ती स्टार्ट हो रही है। जैसा कि दोस्तों 25 सितंबर से आयुष्मान भर्ती की स्टार्ट होने वाली थी, आपको मैंने बता चुका हूं पहले भी। तो आयुष्मान स्कीम को सही से चलाने के लिए भारत सरकार का भारत सरकार 1 लाख आयुष्मान मित्र भर्ती करने जा रही है, जिनको 15,000 रुपए महीने दिए जाएंगे। अगर हम बात करें आयुष्मान भारत प्रोफेशनल की, दोस्तों यहाँ पर एक और कोर्स इंट्रोड्यूस हो रहा है आयुष्मान भारत प्रोफेशनल, जिनको 90,000 रुपए तक सैलरी मिलेगी। मैं उसी के बारे में बात करूंगा आज कि तो भारत सरकार ने यह निर्णय लिया है कि आयुष्मान भर्ती के अलावा इसमें आयुष्मान प्रोफेशनल की भी भर्ती की जाएगी, जिन्हें 50,000 से लेकर 90,000 रुपए तक वेतन दिया जाएगा। आयुष्मान भारत प्रोफेशनल की ज्वाइनिंग दिल्ली या किसी भी राज्य की राजधानी में तैनात किया जाएगा। सपोज that या तो दिल्ली में दोस्तों आपकी ज्वाइनिंग होगी, या सपोज that आप यूपी में रहते हैं, महाराष्ट्र में रहते हैं, कहीं भी, तो वहां की जो राजधानी है, यूपी की अगर बात करें तो लखनऊ में जो भी राजधानी है वहां पर आपको तैनाती मिलेगी, मतलब आपकी ज्वाइनिंग मिलेगी, जिससे कि सही देख रेख रखी जा सके और आयुष्मान भारत योजना का सुचारू रूप से संचालन हो सके। कैसे होगी नियुक्ति, how to register for ayushman mitra bharti और how to Register for Ayushman Bharat professional. भारत सरकार की सबसे महत्वाकांक्षी योजना आयुष्मान भारत को लागू करने वाली नेशनल हेल्थ एजेंसी द्वारा यंग प्रोफेशनल प्रोग्राम शुरू किया गया जाना है। आयुष्मान प्रोफेशनल प्रोग्राम के तहत 32 साल से कम उम्र के लोगों की दिल्ली और अन्य राज्यों की राजधानी में तैनात किए जाएँगे। अधिक जानकारी के लिए मैं आपको लास्ट में एक यंग प्रोफेशनल का जो दोस्तों हेल्थ एजेंसी है उसने एक पीडीएफ तैयार किया है, कैसे अप्लाई करना है, कैसे उसका क्या प्रोसीजर है, कितनी एलिजिबिलिटी है, वो भी पीडीएफ मैं आपको दिखा दूँगा। अभी सारी चीज़ें ये आप देख सकते हैं पीडीएफ, इसका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा मेरे आर्टिकल पर, इस पर अभी मैं बताता हूँ आपको क्या होगी योग्यता, एलिजिबिलिटी ऑफ आयुष्मान मित्र भर्ती या एलिजिबिलिटी ऑफ, दोस्तों यहाँ आयुष्मान मित्र न लिखकर eligibility of Ayushman Bharat young professional programme लिखना चाहिए। तो क्या होगा, अलग अलग सब्जेक्ट में मास्टर डिग्री होनी चाहिए, ठीक है, और टेक्निकल क्वालिफिकेशन जैसे बीटेक एमबीए अगर आप किए तो भी इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। अगर विभिन्न क्षेत्रों में आप एक्सपर्ट हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं, या आपने एमफिल कर रखा है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। रिसर्च का अगर आपके पास अनुभव है या आप पेपर पब्लिश कर चुके हैं पहले, अगर आपके पास अनुभव है पेपर पब्लिश करने का तो भी आप अप्लाई कर पाएंगे इसे भर्ती के लिए। और आपको पब्लिक हेल्थ सिस्टम प्रोजेक्ट में अगर आप काम करने का अनुभव है आपको पहले से, तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। कितनी होगी salary? Salary of Ayushman Bharat professional, Ayushman Bharat young professional programme की सैलरी की अगर हम बात करें तो नेशनल हेल्थ एजेंसी द्वारा तैयार की गई गाइडलाइन के मुताबिक हर महीने पचास हजार से लेकर नब्बे हजार रुपए तक की सैलरी मिल सकती है, जिसमें आपका ट्रांसपोर्ट अलाउंस भी शामिल होगा। अगर हम बात करें इंक्रीमेंट की तो हर साल पांच हजार रुपए तक का इंक्रीमेंट भी होगा। हालांकि अधिकतम वेतन की बात करें तो एक लाख रुपए से ज्यादा नहीं होगा, इससे ज्यादा सैलरी नहीं बढ़ेगी। अब हम सोच रहे होंगे कि आपको पचास हजार मिलेगा या नब्बे हजार मिलेगा, तो जब आपका इंटरव्यू होगा तब सैलरी एजेंसी द्वारा निर्धारित किया जाएगा। तो सैलरी एजेंसी के द्वारा निर्धारित किया जाएगा कि आप पचास हजार रुपए मिलने वाला है, नब्बे हजार मिलने वाला है। कौन सा काम करना होगा? Work of Ayushman Bharat professional. Ayushman Bharat में शामिल अस्पताल का मैनेजमेंट, जो आयुष्मान भारत स्कीम के तहत अस्पताल जुड़ रहे हैं उनका आपको मैनेजमेंट करना होगा। फ्रॉड या मिसयूज रोकने के तरीके बताने होंगे, जो बहुत सारे घपले होते रहते हैं, फ्रॉड होता रहता है, उसको मिसयूज ना हो उसके तरीके आपको बताने पड़ेंगे। पब्लिक हेल्थ फाइनेंसिंग में हाई क्वालिटी इनपुट देने होंगे और इंफॉर्मेशन, एजुकेशन एवं कम्युनिकेशन स्ट्रेटजी भी आपको तैयार करनी होगी अगर आपके इसमें सिलेक्शन होता है। कैसे होगी आयुष्मान मित्र की भर्ती? अब हम बात कर लेते हैं आयुष्मान मित्र की भर्ती। दोस्तों ये दोनों चीजें अलग हैं, प्रोफेशनल अलग है, मित्र अलग है, ठीक है दोस्तों। तो मित्र की भी हम यहाँ बात करेंगे। अगर हम बात करें आयुष्मान भारत योजना की तो आयुष्मान मित्र की भर्ती 24 सितंबर से शुरू हो जाएगी। जैसा कि मैंने आपको पहले अपने आर्टिकल में बताया था, इसकी नियुक्ति के लिए सरकार की ओर से चुनी हुई एजेंसियां इन पदों के लिए फेस टू फेस और ऑनलाइन इंटरव्यू शुरू कर देंगी। चयनित उम्मीदवारों को national scheme development corporation, ministry of I N D, I D and electronics तथा कॉमन सर्विस सेंटर के माध्यम से ट्रेनिंग मुहैया कराई जाएगी। स्वास्थ्य मंत्रालय को उम्मीद है कि आयुष्मान भारत योजना के तहत आने वाले पांच साल में करीब 10 लाख नौकरियों को मिलने वाली हैं। तो दोस्तों ये पूरी प्रोफे-, जानकारी थी। अब अगर आप जो हेल्थ एजेंसी है, नेशनल हेल्थ एजेंसी, उसको द्वारा जो पीडीएफ तैयार किया गया है, तो वो आप यहाँ पर क्लिक करके, ये पीडीएफ मैंने दिया, यहाँ पर आप क्लिक करके पढ़ सकते हैं। मैं आपको बता देता हूँ, आप जैसे यहाँ क्लिक करेंगे तो ये पीडीएफ आपका ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर जैसे आप ओपन होगा तो आप देख सकते हैं procedure and guideline for the engagement of young professional in National Health Agency. तो सारी चीजें पढ़ सकते हैं। एलिजिबिलिटी क्या है, एसेंशियल क्वालिफिकेशन आप देख सकते हैं, मैंने बता दिया। डिजायरेबल क्वालिफिकेशन क्या होगी आप ये भी देख सकते हैं। वर्क एक्सपीरियंस क्या होगा, अदर एट्रीब्यूट्स अगर है, एज लिमिट आपकी क्या होनी चाहिए, वो सारा चीज पढ़ सकते हैं। यहाँ सैलरी की भी बात की गई है दोस्तों, देख सकते हैं पचास हजार से नब्बे हजार और पांच हजार रुपए आपका बढ़ेगा मैक्सिमम आपको दिया गया। मैंने हिंदी में आपको बता दिया। जॉब डिस्क्रिप्शन एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी आपको यहाँ बताई गई हैं इंग्लिश में, जो कि मैंने हिंदी में आपको पढ़ के बताई हैं। रोटेशन, अगर हम प्लेस ऑफ पोस्टिंग की बात करें तो वो भी यहाँ पर डिस्क्राइब किया गया है। पीरियड ऑफ एंगेजमेंट, अब बहुत इंपॉर्टेंट बात ये आती है कि ये आप कितने साल तक, लाइफ टाइम आपके लिए नौकरी है या कुछ टाइम के लिए, तो उसके लिए यहाँ पर जो बात कही गई है, the period of engagement shall be initially for a period of two years, दो साल के लिए अभी आपको इनिशियल में भर्ती किया जाएगा। इसके बाद which can be extended up to four year, ये चार साल तक बढ़ाया भी जा सकता है। तो ये सिर्फ डिपेंड करता है गवर्नमेंट पे, आप वो कैसे आपको इंक्रीमेंट करती है, एक साल, दो साल, पांच साल या परमानेंट, ये सब कुछ गवर्नमेंट पे डिपेंड करता है। परफॉर्मेंस अप्रेंस कमेटी भी आप देख सकते हैं, और कैपेसिटी बिल्डिंग, लेव, टी ए डी ए, ये सारी चीजें आपको मिलने वाला है, ये भी सब पढ़ सकते हैं। प्रोसीजर फॉर सिलेक्शन, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। प्रोसीजर फॉर सिलेक्शन के कैसे आपको सिलेक्ट होंगे। The CEO shall cause to be prepared by additional deputy CEO and the initially roster of young professional required in the NHA along with the associate terms of reference, जो कि मैंने हिंदी में दोस्तों बताया था आपको, वहां पे आप पढ़ सकते हैं। और half yearly basis February and August every year, तो ये सारी चीजें मैंने हिंदी वहां पर आपको बताई, आप वो भी पढ़ सकते हैं। बहुत सारा यहाँ लिखा है। एनुअल प्रोफेशनल रिपोर्ट, ये भी सारी चीजें आप देख सकते हैं। तो इस पीडीएफ को आप पढ़ेंगे तो थोड़ा और भी चीजें समझ जाएंगे और सारी चीजें जान जाएंगे। तो दोस्तों ये आर्टिकल आपको कैसा लगा, इस आर्टिकल को दोस्तों, इस साइट को आप जरूर से जरूर शेयर करें, क्योंकि ये अपना ही साइट है और यहाँ पे आपको लगातार वो चीजें मिलती रहेंगी जो आपके लिए दैनिक जीवन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज jhagdenews.com, जिसका आपको लिंक में डिस्क्रिप्शन में, में दे दिया है, सरकारी योजनाओं के लिए आप इसको जरूर सब्सक्राइब कर लें। आपको लगातार यहाँ पर बहुत ही बेहतरीन योजनाओं के बारे में जानकारी मिलती रहेगी। और इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना बिल्कुल ना भूलेगा और बेल आइकन भी दबा लें लेटेस्ट अपडेट वीडियो पाने के लिए, जिससे जैसे अपडेट आता है भर्ती के रिलेटेड मैं आपको तुरंत इन्फॉर्म करूंगा। इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें। और दोस्तों मैं आपसे एक गुजारिश करना चाहूंगा, मुझसे बहुत से लोग कमेंट करके ये पूछते हैं कि सर आयुष्मान भारत मित्र, जो आयुष्मान मित्र की भर्ती होनी है उसका ऑनलाइन प्रोसीजर कैसे होगा। तो दोस्तों मैं पहले ही बता चुका हूं, ये सारी चीजें डिपेंड करती हैं गवर्नमेंट पे। अभी कोई ऐसा डेट नहीं आया है, ऐसा कोई फॉर्म नहीं आया है जिससे आप अप्लाई कर सकें। लेकिन जो मैंने, जो मुझे जानकारी है उसके लिए क्या होगा, जो मैन रिक्रूटमेंट एजेंसियां होती हैं, जो प्रोफेशनल को रिक्रूट करती है, उनके थ्रू शायद भर्ती होने का प्लान है। तो आप किसी भी स्टेट में अगर रहते हैं, सपोज दैट यूपी की बात करें, एमपी की बात करें, तो वहां पर जो रिक्रूटमेंट एजेंसियां होती उनसे लगातार संपर्क बनाए रहिए। आप उनसे पता करती रहिए कि आयुष्मान भारत, भारत योजना कब से अप्लाई होगा, क्योंकि उन्हीं का रिक्रूटमेंट प्रोसेस दिया जाएगा शायद गवर्नमेंट ने, शायद ऑनलाइन फॉर्म ना आए, तो इसलिए आप बार बार कमेंट करके ना पूछे, चीज़ों को थोड़ा सर्च करते रहें। मुझे जैसे इन्फॉर्मेशन मिलती मैं आपको तो लगातार इन्फॉर्म करता ही रहता हूँ, लेकिन आप भी थोड़ा एफर्ट करें, बहुत ही अच्छी वैकेंसी है, आप इसमें जॉब पा सकते हैं और अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हैं। तो प्लीज दोस्तों इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके भी पूछ सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना फेसबुक का लिंक दिया है, इंस्टाग्राम का लिंक दिया है, आप वहां पर भी मुझसे जुड़ सकते हैं और सारी अपडेट लगातार पाते रहेंगे। मैं फेसबुक पेज पर लगातार अपडेट करता रहता हूं, क्या आज होने वाला है आयुष्मान भर्ती की योजना के बारे में, क्या कल होगा, सारी चीजें, तो आप उसको जरूर ज्वाइन करें। Thanks for watching.